अनुराग नाटिका, श्रीदामा, कंसवध और अन्य पुराणों पर आधारित सती प्रताप, द्रौपदी हरण, प्रहलाद चरित। तो ये जितने भी नाटक है ये जो नाटक है उसमें मुख्यतः पुराण के प्रसिद्ध चरित्रों के माध्यम से सत्य, व्रत है और धर्म पालन इत्यादि आदर्शों को नाटककारों ने हमारे सामने रखा है। अब हम जो चर्चा करने जा रहे हैं वो है सामाजिक नाटकों की, जो आप स्लाइड पे देख सकते हैं।
BHARATENTUUGIN समय में जो सामाजिक नाटक हमारे सामने आए, वह भी यहाँ पर देखे जा सकते हैं। उस समय बालकृष्ण भट्ट, खड़ग बहादुर सिंह, अंबिका दत्त व्यास, राधा कृष्ण दास, इन लोगों के नाटक जो है वह सामाजिक समस्याओं को हमारे सामने रखते हैं। भारतेंदु युग में समाज में जो अराजकता छा गई थी और ऐसे समय में सामाजिक नाटकों की भी रचना हुई है। भारतेंदु युग हमारे लिए एक नवजागरण का युग लेकर आया है और इस युग में जितने भी नाटकों की रचना हुई है, वह हमारे देश के लिए एक ऐसा बोध लेकर आती है जो उस युग को आज हम एक स्वर्ण अक्षरों में लिखा गया युग भी मान सकते हैं। भारतेंदु युग के नाटकों में हमारे सामने जो बाल बोधिनी बालकृष्ण भट्ट का जो है दुखिनी बाला, फिर उनके नाटकों में जो हमारे सामने आता है कि राधा कृष्ण दास का दुखिनी बाला और बालकृष्ण भट्ट का जैसा काम वैसा परिणाम। तो इन नाटकों में हमारे सामने नारी समस्याओं को ज़्यादातर बताया गया है। आज के समय में जो हमारे नारी की दुर्दशा है, वह उस समय भी भारतेंदु युग में भी हमारे सामने आती थी। उस भारतेंदु युग में सामाजिक समस्याओं में नारी का जो नारी की जो दुर्दशा थी, वो नारी एक ऐसे समय में वह अपना गृहस्थ जीवन बिता रही थी कि उस समय के जो पुरुष वर्ग था, वह वेश्यागामी था। नारी को वह एक दासी के रूप में मानता था और ऐसे समय में ब्रिटिश साम्राज्य का राज होने की वजह से वह पुरुष जो है, वह ज़्यादातर शराब के नशे में धुत रहता था। और यहाँ पर हमारे सामने जो भारतेंदु युग के नाटकों की रचना दिखाई दे रही है, इसमें जैसा काम वैसा परिणाम में जो नायिका है, वह अपने उद्धरण में यह कहती है कि कभी हमसे बोलते नहीं, इस बात का हमें कुछ दुख नहीं है। जो वदा था सो भया। कुछ दुख नहीं है, जो वदा था सो भया, जिसे सुखी रहे, जो भावे सो करे। नारी के समान घिनौना जन्म किसी का न होगा। जिसने पूर्वले में बड़े बड़े पाप कर रखे हैं, वही स्त्री का जन्म पाते हैं। पराधीन तिस पर भी अनेक यातना जैसे पिंजरे में बंद पखेरु हो, सूर्यदेव भी जिसका मुख कभी न देखते हो, न हवा अंग स्पर्श कर सकती हो, वही नारी सती कलावती पतिव्रताओं में मुखिया समझी जाती है। जिसने बाहर कभी पाँव न रखा हो, लिखने पढ़ने से चरित्र बिगड़ जाता है। इस कुसंस्कार के कारण उन्हें लिखना पढ़ना नहीं सिखलाया जाता। आठ ही वर्ष में हमें ब्याह देते हैं, सो भी बिना देखे भाले, बहुधा एक ऐसे के साथ कि जन्म ही नष्ट हो जाए। यहाँ पर मालती का जो उदाहरण है, वह एक ऐसी दुखी स्त्री का है कि वह आज हमारे समाज में जो अशिक्षा, पर्दा प्रथा आदि समस्याओं को सामने लाता है कि नारी को उस समय शिक्षा भी नहीं मिलती थी और शिक्षा प्राप्त की हुई नारी समाज में सर ऊँचा करके चलती है और इस प्रकार दुराचारिणी के रूप में उसको बोध संबोधन किया जाता था। तो आज हमारे समाज में जो नारी की समस्या है, वह भारतेंदु युग में हमारे सामने एक ऐसी विकट समस्या लेकर चल रही थी कि उसका हम कभी कभी यहाँ कुछ छोटे छोटे गाँव में रूप भी ऐसा नारी का देखते हैं। और इसके बाद का जो है बालकृष्ण भट्ट का जैसा काम वैसा परिणाम के कुछ दूसरे भी नाटक हमारे सामने हैं। और इसमें उन्होंने जो और दुखिनी बाला की बात की है, उसमें भी विधवा विवाह की बात यहाँ पर है कि एक नारी जो विधवा हो जाती है तो पुनः विवाह नहीं कर सकती। तो इसमें भी उन्होंने अपने बारे में यहाँ पर बताया गया है कि वह जो उसका उदाहरण हमारे सामने यहाँ पर व्यक्त हुआ है कि कहती है वह कि क्या करें हम, हाय हमारी यह दशा क्यों हुई। जन्म पात्र और बाल्य विवाह से यदि जन्म पत्र न होता तो क्यों ऐसे मूर्ख से मेरा विवाह होता। यदि बाल विवाह न होता तो क्यों न मैं स्वयं अपनी भलाई बुराई को समझकर अपने इच्छा अनुसार पति करती। तो यहाँ बाल विवाह होने के बाद जो विधवा हुई नारी की समस्या का यहाँ दर्शन कराया गया है, वह विधवा हो होने के बाद अपना घर गृहस्थी फिर से बसाना चाहती है, लेकिन उसके लिए वह समस्या खड़ी है कि आज के समय में, आज के समाज में जो नारी अपना कार्य अपना खुद स्वतंत्र निर्णय लेकर करना चाहती है, वह नहीं कर सकती। और भारतेंदु युग में भी वही रूप हमारे सामने आया था। आज की नारी भले ही स्वतंत्र हो, लेकिन कभी-कभी उसके सामने कुछ ऐसी जंजीरें आ जाती है जिसके कारण पड़ जाती है, जिसके कारण वह अपना खुद निर्णय भी नहीं ले सकती।
अब प्रहसन के बारे में हम बात करेंगे। भारतेंदु युग में जो प्रहसन हमारे सामने आए वह इस प्रकार के प्रह प्रहसन है। बालकृष्ण भट्ट के विजयानंद त्रिपाठी महाअंधेर नगरी, फिर अति अंधेर नगरी। तो अंधेर नगरी को लक्ष्य में लेकर वैदिक हिंसा हिंसा न भवती तो भारतेंदु का ही हमारे सामने है। लेकिन कुछ ऐसे प्रहसन हमारे सामने है कि जो अपने व्यंग्य और हास्य के रूप को हमारे सामने व्यक्त करते हुए आज के समाज में जो चल रही समस्या है, मध्य वर्ग की समस्या है, फिर इस प्रकार की भारत की दुर्दशा की समस्या है, अंग्रेज शासन की जो बात है, वह सब प्रहसन के रूप में व्यक्त होती है। और उस प्रहसन से हमें यह पता चलता है कि कुछ आलम्बन की दृष्टि से विचार करने पर हम समय पर आगे जाकर उस प्रहसनों को देखते हैं, जिसमें कुछ प्रहसन के उदाहरण हम हमारे सामने देवकी नंदन के जयनाद हिंद की नाटक का एक विज्ञापन हमारे सामने जो यहाँ पर है, उसके बारे में मैं यहाँ पढ़ती हूँ। इस प्रहसन को बनाने और छापने का केवल इतना ही प्रयोजन है कि ओझा आदि वंचकों की धूर्तता और जो लोग उन पर विश्वास करके वैद्यक शास्त्र को तुच्छ समझते हैं, उनकी अज्ञानता का प्रकाश होवे। यह बात गुप्त नहीं है कि इस भारतवर्ष में उक्त वंचकों की दुष्टता और उन पर विश्वास करनहारों की मूर्खता से प्रतिदिन कितने जीव नष्ट होते हैं। आश्चर्य तो यह है कि बहुत से पढ़े लिखे मनुष्य इनके जाल में फंस जाते हैं, फिर भला वे बेपढ़ों की कौन कहे। तो यहाँ पर पढ़े लिखे लोग जो है वह इस प्रकार के झाड़ ओझा आदि अंधश्रद्धाओं में फंस जाते हैं। तो इसकी बात लेकर यहाँ देवकी नंदन ने जयनाथ सिंह की अपना नाटक के विज्ञापन में यह बताया है। और आगे जाकर प्रहसन के कुछ ऐसे रूप हमारे सामने आए हैं कि देसी कुतिया विलायती बोल, यह भी एक दूसरी धारा का प्रहसन हमारे सामने यहाँ पर व्यक्त हुआ है। और यहाँ का जो एक बाबू बंगाली जो है भगवती कहता है कि अब मैं कान ऐंठता हूँ, अपने किए का अच्छा फल पाया, अब मैं और किसी को अपने लड़के को विलायत भेजना तो दूर रहा, अंग्रेजी पढ़ाने तक को न कहूँगा। महाशयगण देखा न, यही तो लड़के को विलायत भेजने का फल है। तो बोए पेड़ बबूल का आम कहाँ से पाए। तो यहाँ महाशय गण से जो यहाँ बात उच्चरित होती है कि बोए पेड़ बबूल का बोए पेट बबूल का आम कहाँ से पाए। तो यहाँ पर की जो प्रहसन में हमारे सामने व्यक्त हुई मान्यता अंधेर नगरी में भी जो प्रहसन के रूप में हमारे सामने एक राजा के रूप में जो आई है, वह भी एक ऐसा प्रहसन है जो आज की समस्या यानी कि भारतेंदु युग की जो समस्याएँ थी वह हमारे सामने व्यक्त करती है। ब्रिटिश सरकार के राज्य में जो समस्याएँ हम देखते हैं कि वहाँ का जो अंधानुकरण करने वाले और गांगली राजसत्ता और ब्रिटिश सरकार के मोह में जो प्रजा कितने प्रकार की दुर्दशा में पड़ गई थी, तो ये भारत दुर्दशा में भी हम देख सकते हैं। आगे जाकर हम एक और एक और प्रहसन हम उसका एक उदाहरण हम देखते हैं कि यहाँ अंग्रेजी बोलने की जो प्रथा चल रही थी, तो इस प्रकार एक जो खड़ग बहादुर मल्ल के भारत आरत के दो उदाहरण इस प्रकार के हमारे सामने व्यक्त हुए हैं, जो वो आपके सामने मैं बताती हूँ। हाँ, हम अंग्रेजी पढ़ा, हम क्रिश्चियन बना, हम कोट पतलून पहरा, हम बूट पहर के रोटी खाया, हम ब्रांडी पिया, हम अपना धर्म छोड़ के ब्रह्म हुआ, हम गवर्नमेंट का सच्चा शुभचिंतक हुआ, हम अंग्रेजों को इतना मदद दिया, हम मोहरानी का प्यारा प्रजा होना मांगता, सो हमारा ऐसा दशा, हमारा सब अधिकार छीना गया। तो यहाँ पर विलायती भाषा का उपयोग करने वाले, अंग्रेजी राज्य को अपना राज्य मानने वाले, अंग्रेजी शासन को अपना राज्य सरकार बनाने वाले, ऐसे एक हमारे ही भारत के बंगाली बाबू की जो यह दशा हुई, यानी कि उसको पता चल गया कि हमारे ही देश में हम कितना भी शिक्षित हुए, लेकिन अंग्रेज शासन जब तक रहेगा तब तक हम हम कोई भी उच्च ओहदे पर नहीं जा सकेंगे और इसके बावजूद भी अगर हम कहीं भी आगे बढ़ना चाहेंगे लेकिन वह अंग्रेजी शासन के अनुसार हम आगे नहीं बढ़ सकें। तो इस प्रकार के अपने को उन्होंने पूरा विलायती बना दिया, तो भी वहाँ पर उसके उसको क्या मिला, सब अधिकार उसका छीना गया। अब दूसरा उदाहरण जो हमारे सामने यहाँ पर रखा गया है वह आज की आज की परिस्थिति को पर करारा तमाचा जोड़ता है, यानी कि मौके बेमौके विदेशी भाषा बोलकर जो हम अपनी शाख जमाने का प्रयत्न करते हैं। तो इसमें एक बंगाली बाबू को अदालत में अंग्रेजी बोलते सुनकर अंग्रेजी मजिस्ट्रेट गाली देता हुआ कहता है कि शुअर, हम तुमसे अंग्रेजी बोलना नहीं मांगता, अपना मतलब का बोली बोलो, अपना मुल्क का बोली बोलो और अपनी भाषा में व्यक्त करो। तो यहाँ अति अंधेर नगरी में टके की महिमा का भी वर्णन हमारे साथ हुआ है। तो अति अंधेर नगरी का जो जाति वाला वह कहता है कि लाओ हमको एक टका, तुमको अभी बनावे कका।
एक टके पर छोड़े जात, कलवारन घर खावे भात। एक टके पर अरज होए, जाति पाति से खारिज होए, टका मिले तो चोरी करे, चाहे नर्क करोरी परे, माता पिता अरु बहनों भैया सबको बेचा टके सवैया। तो यहाँ पर टके की बात जो अंधेर नगरी में हुई है, वही टके की बात अति अंधेर नगरी में भी, उस युग में भी इस प्रकार की महा अंधेर नगरी, अति अंधेर नगरी की बात चली थी। तो यहाँ पर जो अति अंधेर नगरी के लेखक हमारे सामने यह टके की बात को भी बताते हैं। तो यहाँ प्रहसन जो यहाँ पर है उसका विशेष मूल्य और महत्व तो हमारे सामने यही तत्कालीन समाज की दृष्टि से आंका जाता है कि आगामी युगों के प्रहसनों की इमारत यहाँ आज के भारतेंदु युग के प्रहसनों के कारण नींव का पत्थर बनकर आ सकेगी। बराबर। अब हमारे सामने
स्लाइड पे
अब स्लाइड पे आप देख सकेंगे कि अनुदित नाटक जो संस्कृत से अनुवादित नाटक है, जो बंगला से अनुदित नाटक है और जो अंग्रेजी से अनुदित नाटक है, तो इस प्रकार के नाटकों में हम देखते हैं कि संस्कृत के जो कालिदास से अनुदित नाटकों की संख्या, फिर बंग बंगला से जो मनमोहन बसु, सती उदित उचित नारायण लाला, राजकिशोर देव, पद्मावती, रामकृष्ण वर्मा, द्वारिकानाथ गांगुली, वीर नारी, रामकुमार वर्मा, तो इस प्रकार के जो अनुदित नाटक हमारे सामने व्यक्त हुए हैं। अब आगे का हम अंग्रेजी नाटक से अनुदित जो नाटक है, मर्चेंट ऑफ वेनिस का व्या, व्यापारी मरिया आर्या, तो इस प्रकार के द कॉमेडी ऑफ एवर्स, तो इस प्रकार के एन you like it, तो इस प्रकार के जो नाटकों का अनुवाद हुआ हमारी भाषा में, तो वह भी भारतेंदु युग में उसका पूर्ण विकास हम देखते हैं कि भारतेंदु युग में अंग्रेजी, संस्कृत, बंगाली इन सब नाटकों का अनुवाद हुआ है। अब आगे का जो भाग है वह हमारे सामने अंधेर नगरी।
यहाँ पर हम भारतेंदु युगीन नाटकों के बारे में जानकारी प्राप्त की आप लोगों ने। तो आप लोगों ने देखा कि भारतेंदु युग में जो है मुख्य रूप से जो नाटक लिखे गए हैं उसमें देश प्रेम, समाज सुधार और हास्य व्यंग्य की प्रवृत्ति हमें देखने को मिलती है। तो भारतेंदु युगीन नाटक जो है वो जनता के काफ़ी समीप था और लोक रंजन और लोक रक्षण दोनों तत्वों से युक्त था और उसने तत्कालीन जो है लोक हृदय का अनुरंजन किया है। अब हम चर्चा करने जा रहे हैं हिंदी नाटक के प्रवर्तक का श्रेय जिन्हें दिया जाता है, ऐसे भारतेंदु हरिश्चंद्र का प्रसिद्ध प्रहसन अंधेर नगरी। अंधेर नगरी के बारे में जाने उससे पहले आओ हम भारतेंदु हरिश्चंद्र के नाट्य साहित्य के बारे में जानकारी प्राप्त कर लें। आप स्लाइड पे उनका परिचय देख सकते हैं।
<clears throat> भारतेंदु
બોલવાનું નથી.
हरिश्चंद्र ने जो है मौलिक नाटक भी लिखे हैं, आप स्लाइड पे देख सकते हैं। वैद्य की हिंसा, हिंसा न भवती, विशस्य विषमौषधम, प्रेम जोगिनी, चंद्रावली, भारत दुर्दशा, भारत जननी, नीलदेवी, अंधे नगरी, सती प्रताप। उन्होंने नाटकों का छायानुवाद भी किया है, उसमें दो नाटक उनके मिलते हैं, विद्यासुंदर, सत्य हरिश्चंद्र। भारतेंदु हरिश्चंद्र ने विभिन्न भाषाओं के नाटकों का अनुवाद भी किया है, आप स्लाइड पे देख सकते हैं। रत्नावली का संस्कृत से, पाखंड विडंबन का संस्कृत से, धनंजय विजय का भी संस्कृत से, मुद्रा राक्षस का संस्कृत से, कपूर मंजरी का प्राकृत से और दुर्लभ बंधु का अंग्रेजी से। तो आप लोगों ने यहाँ पर देखा कि भारतेंदु हरिश्चंद्र जो है, अगर उनके बारे में हम कहें तो वो नवजागरण के प्रेरक बनकर साहित्य अवकाश में इंदु बनकर चमके हैं। भारतेंदु हरिश्चंद्र को हम हिंदी के प्रथम मौलिक नाटककार भी मान सकते हैं। भारतेंदु जो है उन्हें वैसे हम देखें तो उन्होंने गद्य की बहुत सारी विधाएँ जैसे कि निबंध है, पत्रकारिता है और साथ में कविता में भी उन्होंने अपना योगदान दिया है, लेकिन उनकी पूर्ण प्रतिभा जो है हमें उनके नाटकों में देखने को मिलती है। उनके नाटकों का परिचय आप लोग प्राप्त कर चुके हैं। और भारतेंदु के नाटकों के संदर्भ में हम देखें तो उन्होंने जो नाटक लिखे वो मुख्य रूप से सामाजिक है। उन्होंने उस वक्त पूरे जो धार्मिक परिवेश है, राजनीतिक परि परिस्थितियाँ हैं, उनको लक्ष्य में रख रख कर अपने नाटक लिखे हैं। भारतेंदु जो है उनके नाटकों में समाज में व्याप्त कुरीतियों, धर्म में व्याप्त अंधविश्वास, भारत की दुर्दशा, ब्रिटिश शासन की जो प्रणाली है। उन।